अब खबर उध्धम सिंग नगर के जस्पुर से है जहां शेत्र वासियों में होली पर्फ के उमंग बढ़ती जा रही है एक और जहां नगर में महिला और पुरुष मंडली द्वारा एक दूसरे को रंग गुलाल लगा कर होली का पावन पर्फ बनाया जा रहा है वहीं दूसरी ओर हर एक कार्यक्रम में रंगों के साथ गूजी और मठ्री जैसे मिश्टान के स्टॉल सजे हुए हैं इसके साथ की होली पर्फ को लेकर बाजार भी गुलजार नजर आ रहे हैं बतादे की चाहे गाह हो या नगर सब दुकानों में रखी रंग बिरंगी पिछकारी हर्बर गुलाल तरह तरह के मुखोटे आदी वस्तुए आकर्शन का केंद्र बन रही है जिससे बाजारों में अलग ही व्योनक बनी हुई है जस्फूर से प्रदीप श्रवास्तव के रिपॉर्ट यजस्फूर। होली मिलन-जस्फूर प्र्रन दन वैंके छुट में हुआ और हमने सभी समाज के सयोग से और ने सभी समाज के लुए हिंडू-मुस्लिम सिक किसाई सब रोग ये हमने सभी के साथ बाज्य करा और पिर्शासन के नियम अनुसार हमने उसके अंदर करा वोली रत्वाई थी, वोली विलन का प्रगाम के अठा और इसमें घरम होकिया और तूलो की वोली कराई गई और इसमें काफी महिलाओं ने डाल पिकिया होली गाई और कहाणी इमिक्ते की डांस भी गई गई होली भी और इनका सर्जर पानी की व्यस्तर गई होली का प्रोग्राम एक रखता गया था यह सभी महिलाओं की द्वारा एक प्रोग्राम गखा गया यहां पर अपर और इसका मेन उदेश्य था जो हमारी नहीं जनरेशन है उन बच्चों को अपनी संस्क्रती से जोड़ ने का था इसमें पहाडी नगतिये पहाडी संगी और अपनी संस्क्रती में किस तरह से होली का तुहार मनाया जाता है या आखी जनरेशन को बताने के लिए इस प्रोग्राम का एजन किया गया है